Hello everyone, I welcome to all of you in this video guys. तो इस वीडियो में आज हम अपना Mock Test 21 करने वाले हैं, जो कि आपके jkssb vlw panchayat secretary के एग्ज़ाम के लिए रखा गया है। कि इससे पहले के जो हमारे 20 Mock Test हैं, sectional free of cost mock test हैं, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जल्दी से विजिट करके आप उनको देख सकते हो, जिसमें आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के भी लेक्चर मिल जाएंगे, Mock Test free of cost आपको रीजनिंग के, इंग्लिश के, जीके के भी मिल जाएंगे और कंप्यूटर के और भी ज़्यादा आपको मिल जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि कंप्यूटर का ये फर्स्ट हमारा सेक्शनल टेस्ट है, नहीं, ऐसा नहीं है, इससे पहले भी हमारे सेक्शनल अपलोड हो चुके हैं। मैं आपको बता दूं आज का जो लेवल है बहुत ही अच्छा लेवल रखा गया है, इतना ईजी लेवल भी नहीं कहूँगा, जिन बच्चों की प्रिपरेशन की अच्छे से की होगी तो वही इसमें अपना स्कोर बता पाएंगे। तो लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा, 25 आउट ऑफ आपका स्कोर कितना हुआ, लास्ट में सेव स्कोर की बात भी हम ज़रूर करेंगे। सो दोस्तों ये लेक्चर जो है बच्चे सी जी एस एस सी के जो C G L C H S L exam होते हैं टायर 2 के, तो उनके लिए भी ये सेक्शनल टेस्ट इंपॉर्टेंट है। फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट वाले बच्चे अगर वीडियो देख रहे हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, और जूनियर असिस्टेंट वाले बच्चे वीडियो देख रहे हैं तो उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। स्पेशली अगर बात करें तो पंचायत सेक्रेटरी के एग्जाम के लिए रखा है। हमारे डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, तो जल्दी से विजिट करके उनको ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। तो चलिए फिर आज का करते हैं सेक्शन टेस्ट स्टार्ट। अपने पास एक नोटबुक ज़रूर रख लीजिएगा जिसमें आप अपना स्कोर को मार्क कर सकोगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जो रखा गया है वो है, ध्यान से पढ़िएगा सेक्शनल टेस्ट में। The software and hardware of a computer get instruction for processing a task when which are generated are produced by complex and heavy set of electronic device which are where the embedded on a platform which is also known as, which is known as, जल्दी से बताओ। So first question answer will be, जिन बच्चों को ज़्यादा टाइम चाहिए वीडियो को पास कर लीजिएगा, जिन बच्चों को ज़्यादा टाइम चाहिए वीडियो को पास कर लीजिएगा। आंसर will be motherboard, ठीक है, motherboard will be the right option. Next question, which of the following is are output devices. Output devices के बारे में पूछा गया है, जल्दी से बताओ। Speaker, monitor, projector, microphone. So speaker, monitor, projector, this all are, ठीक है, ये तीन जो डिवाइसेस हैं ये सारी की सारी क्या हैं, आउटपुट डिवाइसेस है। माइक्रोफोन जो है आपका इनपुट डिवाइसेस है। सो यहाँ पे आप कह सकते हो कि first second and fourth, first second and sorry first second and third. So option C will be the, again C will be the right option. Next question देखिएगा, third question, which one of the following shortcut keys in use to M S PowerPoint to open slide show. Slide show के लिए कौन सा, देखिए ये जो क्वेश्चंस हैं jkssb panchayat account assistant के एग्ज़ाम में पूछा गया था, इसी तरह का सेम क्वेश्चन था। तो आप भी जल्दी से बताओ क्योंकि आपका एग्ज़ाम का जो मोड है वो ओ एम आर हो गया है और मोस्टली जो आपके एग्ज़ाम है वो ओ एम आर मोड ही कंडक्ट होंगे।
तो गाइस जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। तो बहुत ही अगर मैं बात करूं इतना ट्रिकी क्वेश्चन नहीं है। सो, इसका राइट ऑप्शन की अगर बात की जाए तो F five is the shortcut key, ठीक है, शॉर्टकट की। उसके बाद क्वेश्चन आता है match the following group A और ग्रुप बी। सबसे पहले आपको दिया गया माइक्रोसॉफ्ट डिओस वायरस है, ट्रोजन हॉर्स है। इसको मैं थोड़ा सा से मिनिमाइज कर लेता हूँ कि तो आपके आपको दिखे पूरा का पूरा। अब जल्दी से बताओ क्या चीज़ है ये। माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम ये क्या वायरस है, ट्रोजन हॉर्स क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है। माई सीक्वल एस क्यू एल का मतलब होता है कि स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। देखिए यहाँ पे अगर मैं एस क्यू एल की बात बता रहा हूँ, अगर मैंने यहाँ पे एस क्यू एल की बात की है तो it means अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है तो आप देख सकते हो कि ये क्वेश्चन यहीं से बन रहा है, ठीक है। ट्रोजन हॉर्स पे क्वेश्चन आता है तो ट्रोजन हॉर्स एक वायरस है, ठीक है। एम माइस एस क्यू एल क्या है, ये एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, अगर आप कह सकते हो उसको लैंग्वेज है एक। नॉर्टन एक एंटीवायरस है और माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो एक आल्सो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। सो यहाँ पे जो ऑप्शन मुझे लग रहा है तो वो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट ऑप्शन होना चाहिए, ठीक है। बी यहाँ पे बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, match is an Excel function used. Match एक फंक्शन है एक्सेल में, उसका यूज किसके लिए होता है? Compare the font of the text, locate the positions of a lookup value in a row, column, table, align the text while printing the content of the Excel sheet, deletes the irrelevant data in column, row or table. So यहाँ पे राइट ऑप्शन जो है इसका है locate the positions of a lookup value in a row, column या फिर टेबल, ठीक है। उसके बाद next question, question number six, the term pixel is an indicator of the which features of the computer. Pixel जो एक इंडिकेटर है विच फीचर्स ऑफ कंप्यूटर, किस फीचर का कंप्यूटर का, डिस्प्ले साइज का, स्क्रीन रिजोल्यूशन का, मेमोरी का, ग्राफिक्स का। तो यहाँ पे बी यहाँ पे बिल्कुल सही ऑप्शन है, screen resolution. Next question, which of the following is not a valid email. इनमें से कौन सी एक वैलिड ईमेल नहीं है? Jeevan dot Arora at the rate M S dot I N D, Kiran at the rate Kiran dot in हो सकता है, सही है। सतीश एट द, ये भी बिल्कुल सही है। Suman Menon at the rate Gmail dot com, ये भी बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन यहाँ पे जो ए ऑप्शन है वो बिल्कुल गलत दिया गया है। अरोरा ये कोई भी ईमेल नहीं है, कोई वैलिड ईमेल नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट कहता है कि the term TB is an indicator of which features of computer. TB जो है एक इंडिकेटर है किस फीचर्स का कंप्यूटर का? तो आपको पता है टेराबाइट जो किसमें आती है सर, मेमोरी में आती है, तो इसका ऑप्शन भी क्या होना चाहिए, मेमोरी होना चाहिए, ठीक है, मेमोरी स्टोरेज कुछ भी कह सकते हो। So option B C will be the right option. Next question, which memory organization techniques allow the CPU to access any memory location in the contest time? Contest time, content के टाइम पे एक्सेस करता है कोई भी मेमोरी लोकेशन में, सो वो कौन सी मेमोरी होगी? कैचे मेमोरी होगी, आपकी वर्चुअल मेमोरी होगी, एसोसिएटिव मेमोरी होगी, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस यानी कि डीएमए होगी। सो यहाँ पे इस काम के लिए अगर बात करूँ तो कंटेंट, कंटेस्ट के टाइम पे इस मेमोरी को हम और भी नाम से जानते हैं, जिसको हम सी ए एम के नाम से भी बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी बोलते हैं। इसकी फुल फॉर्म होती है कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी, जो कि एसोसिएटिव मेमोरी कहलाती है, ठीक है। एसोसिएटिव मेमोरी को हम एसोसिएटिव स्टोरेज भी कहते हैं, एसोसिएटिव अरे भी कहते हैं, ठीक है, इन नाम से भी इसको जानते हैं हम। उसके बाद आता है कि which type of malware is design to spy on user activities, capture the sensitive information without their knowledge. बिना नहीं कैसे नॉलेज के वो एक स्पाई कह सकते हो, जासूस की तरह काम करता है, सो वो एक स्पाईवेयर है, ठीक है। ये मैं बात करूँ तो एक इजी लेवल का क्वेश्चन है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। Next question, e banking, what is the role of the beneficiary? Beneficiary का यहाँ पे क्या रोल होगा ई बैंकिंग में, इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग में? Beneficiary is a bank employee, beneficiary कोई बैंक का एम्प्लॉय है who oversees the fund transfer process. Beneficiary वो नहीं होता, ठीक है, बैंक का होल्डर का भी अगर कोई अकाउंट होता है तो वो भी एक वी कैन से कि वो बेनिफिशरी है, बट अगर वो बैंक में काम कर रहा है तो उसको हम बेनिफिशरी तो नहीं कह सकते। उसके बाद beneficiary is a person who initiate the fund transfer, जो कि फंड ट्रांसफर के लिए initiative, no. Beneficiary is the account holders who receive the fund, yes, this is the most appropriate option, option C will be the right option. तो beneficiary is the e banking platform provider, no. इस सारा अगर मैं बात करूं जो जितने भी तीन ऑप्शन है इसमें बैंक की ही बात की गई है, बट कस्टमर की नहीं। Which CPU architecture uses as single powerful core supplemented by smaller energy efficient cores. इस क्वेश्चन को आप थोड़ा गूगल कर लीजिएगा, इस क्वेश्चन के बारे में जिन बच्चों को नहीं पता है, क्योंकि आपको कोर के बारे में इसमें पता होना चाहिए, multi core, dual core, quad core, big core, little core. So यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सिंगल पावर कोर सप्लीमेंट के लिए, supplemented by small energy efficient cores के लिए big little big R big core और लिटिल कोर का यूसेस होता है। An existing the file can be sent as an dash with the email, so no need to type it again. ठीक है, कोई भी फाइल हमें सेंड करनी है किसी को, ठीक है, वो अपनी ईमेल के साथ हम अटैचमेंट कर सकते हैं, तो attachment is the right option. So हमें कोई टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती फिर उसमें। The document The document that can be viewed in the web browser is known as. जो डॉक्यूमेंट हमें वेब ब्राउज़र में हमें दिखते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? वेब पेज बोलते हैं, वेबसाइट बोलते हैं। वेबसाइट में तो ये ओपन होगा, वर्ल्ड वाइड वेब नहीं, web server no, web page उसको क्या बोलेंगे? वेब पेजेस में हमें कोई जो डॉक्यूमेंट दिखेंगे उसको हम वेब पेज ही बोलेंगे। What does the T in S M T P, simple mail transfer protocol. पूरी फुल फॉर्म की अगर मैं बात करूं तो क्या है हमारा? Transfer, simple mail transfer protocol. Which of the following is VGA device? VGA का क्या मतलब होता है? वीजीए का मतलब होता है कि video, video graphic array. Video graphics array में क्या होता है कि आप देखोगे कि पुराने जो सीपीयू होते हैं उसमें आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी, कुछ आ, इस तरह से होती है, ठीक है, इस तरह से। इसमें टोटल जो पॉइंट्स होते हैं 15 होते हैं। कितने पॉइंट होते हैं? 15 पॉइंट्स होते हैं यहाँ पे, जिसमें आप मॉनिटर को कनेक्ट करते हो तो कह सकते हैं कि मॉनिटर ही एक वीजीए डिवाइसेस है यहाँ पे। सीपीयू के साथ मॉनिटर को कनेक्ट करते हो, इसको देख लीजिएगा सर्च करके, जो कि आपको रिजोल्यूशन देगा स्क्रीन का वो six, we can say six forty और फोर एटी का रिजोल्यूशन देगा, ठीक है, इतना इसका रिजोल्यूशन होगा। और आपको कितने कलर प्रोवाइड करता है अपने में? 16 कलर्स। देखना पुराने सीपीयू में आप कोई मूवी या वीडियो लगा के देखना तो वो न्यू सीपीयू में भी लगा के देखना तो आपको फ़र्क उसमें पता चल जाएगा क्या फ़र्क रहता है। अगर मैं इसकी बात करूं कि वीजीए को डेवलप किसने किया, वीजीए को डेवलप करने वाला था आईबीएम, ठीक है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। तो आईबीएम ने इसको डेवलप किया, ठीक है। उसके बाद what is the meaning of dollar sign in M X Excel? M S Excel में इसका क्या यूसेस रहता है? तो इसका जो डॉलर का साइन रहता है इसका रहता है सेल रेफरेंस। ऑप्शन ए ही यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा, सेल रेफरेंस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहते हैं what is the shortcut key for opening the thesaurus? Thesaurus किसके लिए यूज़ होता है, ये आपके लिए होमवर्क है, आपने मुझे बताना है। थैशस का जो मतलब होता है थैशॉर्स, इसका मतलब किसके लिए यूज़ होता है? तो shift plus F seven is the right option, ठीक है, ये इसकी शॉर्टकट की रहती है। In M S Word the mailing list is termed as, mailing जो लिस्ट है उसको टर्म किया जाता है क्या? Data chart, data source, data information, data informatics. So यहाँ पे जो राइट ऑप्शन है वो है डाटा सोर्स। ये बहुत ही ज़्यादा, मैं अगर बात करूँ तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
जितने अभी ये के बाद याद रखना, जितने अभी हम हमने अभी तक कंप्यूटर के Mock Test आपको करवाए हैं, जब एग्ज़ाम होगा VLW का तब भी हमें बताना कि सर इन Mock Test में से आपके कितने क्वेश्चन आए थे, ठीक है। ये बात ये उसी टाइम पता चलेगी। यूनिट असिस्टेंट का एग्ज़ाम जैसे कि आपको पता है कि ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को होने वाला है, तो ओ एम आर मोड पे है, तो बहुत अच्छा है जो ओ एम आर मोड पे होगा। तो जो भी पैटर्न होगा, सिस्टम होगा, मतलब कि एग्ज़ाम सेट करने वाली कौन सी एजेंसी किस तरह से एग्ज़ाम सेट कर रही है, तो उसी बेस पे हम आगे का Mock Test को लेटेस्ट पैटर्न पे सेट करने की कोशिश करेंगे। तो उसके बाद ही अब आपको Mock Test मिलेंगे। इसके बाद आपको जीके का मिलेगा, क्योंकि आपको क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश का तो नहीं मिलेगा, क्योंकि इस पर आपको सिर्फ प्रैक्टिस क्वेश्चन ही हम प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। To select an entire row in Microsoft Excel which shortcuts is used? Entire row को आपने सेलेक्ट करना है, शॉर्टकट की कौन कौन सा शॉर्टकट की के साथ है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की बात कर जाए तो इसका आंसर है shift plus space. Shift plus space को आप माइक्रोसॉफ्ट में सेलेक्ट कर सकते हो। What is the maximum height of a row in M S Excel? M S Excel में मैक्सिमम हाइट क्या होती है? तो 409 point is the maximum height. Next question, a device that is used to connect a number of local area network is a. ठीक है, सेम अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे सेम ऑफ नेटवर्क की बात नहीं की है, सेम की बात करता तो यहाँ पे ब्रिज ऑप्शन राइट होता, बट यहाँ पे जो राइट ऑप्शन है वो है router. Router will be the right option. So which of the following is not a malicious software? Malicious software कौन सा नहीं है जिसको हम मालवेयर कह सकते हैं? Spyware is also a malicious software, rootkits also, virus also. तो फायरवॉल इज ए नहीं है, फायरवॉल एक मलेशियस सॉफ्टवेयर नहीं है। डैश कुकी, ये मैं आपको बता दूं एसएससी सीजीएल में क्वेश्चन पूछा गया है, सीजीएल का मेंस का क्वेश्चन है ये। Cookies track you and expose your privacy, third party, option will be third party cookies track you and expose your privacy. Last question आज का हमारा Mock Test का, PNG stand for, PNG stand for portable network graphics. Option B will be the right option. So guys यहाँ यहाँ पे हमने 25 क्वेश्चंस किए। 25 क्वेश्चंस में से आपके कितने ठीक हुए हैं, शर्माने की कोई बात नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में जो Mock Test होगा उसमें हम आपके मार्क्स ज़रूर शो करेंगे, और जो हमारा 20 Mock Test का उसके भी मार्क्स ज़रूर शो करेंगे, कितने बच्चों ने कितने किए थे जीके का। सो, जिन बच्चों के भी यहाँ पे मैं इस Mock Test को देख के अगर मैं बात करूँ वो 16 प्लस मार्क्स हैं तो आपको ठीक है, बट तैयारी आप अपनी अच्छे से करो। जिनके बिल्कुल कम है, इससे भी 10 आ रहे हैं, 12 आ रहे हैं, तो आपको थोड़ी प्रिपरेशन लेवल हाई करने की ज़रूरत है। और आगे का जो Mock Test होगा मैं आपको बता दूं, शेड्यूल अगर मैं बात करूं, आगे का जो Mock Test है वो आपका जीके का होगा।
vlw का ट्वेंटी मार्क्स का होगा, ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे उसमें, और जो वो पैटर्न होगा, ठीक है, एग्ज़ाम का इसका जो पैटर्न होगा वो बेस्ड होगा आपका ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को जो आपका यूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम है jkssb का, उसके पैटर्न पर हम बेस्ड रखेंगे उसको। हो सकता है उसी को कॉपी करके आपके लिए टेस्ट लेके आएँ, ठीक है। सो इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जिन बच्चों का स्कोर मैंने बता दिया कितना इसमें रहा स्कोर, क्योंकि इसका लेवल थोड़ा मैंने हाई रखने की कोशिश की है, आपको इसका लेवल कैसा रहा ज़रूर बताइएगा, आपका स्कोर कितना रहा, बट विद नेगेटिव मार्किंग के साथ स्कोर बताया करो, ऐसे नहीं, क्योंकि आपके क्वेश्चन कुछ गलत भी होते हैं कुछ सही भी होते हैं। सो इस वीडियो में इतना ही रखेंगे, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और हमारे बाकी के Mock Test भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हो, लिंक मिल जाएगा।